Hello dear student, I welcome you again in this Sachchidanand learning channel. आप देख रहे हैं हाफ ईयरली अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 कक्षा नौ का ये हिंदी पेपर है, क्लास नाइन्थ का ये हिंदी पेपर है। इसके पहले स्टूडेंट हम बता दें कि यदि आप हमारे चैनल में जो हमने इंग्लिश का पेपर अपलोड किया है और इसके पहले मैथ का अपलोड किया था और साइंस का, यदि नहीं देखें हाफ ईयरली एग्जाम पेपर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, जा कर के आप चेक करें। और यदि स्टूडेंट पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आइए देखते हैं कि किस प्रकार से आप लोगों का पेपर है। देखिए विषय कोड 901 है। अभी नोट यहाँ पर दिया है कि यह दो खंडों में विभक्त है, खंड अ और खंड ब। खंड अ जो है कि वह विकल्पी प्रश्न है जो कि OMR Sheet पर भरे जाएंगे, और जो खंड ब है ये लिखित क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन एक से लेकर के क्वेश्चन बीस तक आपको OMR Sheet जो प्रपत्र मिला है उस पर कलर करना है। बाकी के शेष क्वेश्चन फिफ्टी मार्क के आपको लिखना है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखें, हठी हमीर किसकी रचना है? हठी हमीर प्रताप नारायण जी की रचना है। विकल्प इसमें सी सही होगा, प्रताप नारायण मिश्र। दूसरा क्वेश्चन, द्विवेदी युग के लेखक हैं। देखिए द्विवेदी युग के जो ये चारों विकल्प दे रखा है, इसमें जो द्विवेदी युग के लेखक हैं वो श्याम सुंदर दास हैं, डॉक्टर श्याम सुंदर दास। ए वाला विकल्प यहाँ पर सही होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री चेक करें, चंद्रकांता उपन्यास के लेखक हैं। देख रहे हैं चारों विकल्प दे रखे हैं, इसमें चारों विकल्प में देवकी नंदन खत्री जी हैं जो चंद्रकांता उपन्यास के लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, नया मेहमान, नए मेहमान एकांकी कक्षा नाइन्थ में है। नए मेहमान एकांकी के जो रचनाकार हैं, देखिए इन चारों विकल्प में वो उदय शंकर भट्ट जी हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, दीपदान। दीपदान हिंदी की एक विधा है, तो ये नाटक है, उपन्यास है, डायरी है कि एकांकी है? तो दीपदान क्लास नाइन्थ में ये एकांकी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मंत्र। मंत्र के जो रचनाकार हैं वह कौन है? इन चारों विकल्प में देखें क्लास नाइन्थ के अनुसार मुंशी प्रेमचंद जी हैं। मंत्र उन्हीं की एक कहानी है, मुंशी प्रेमचंद जी की कहानी है मंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, भक्ति काल के कवि माने जाते हैं। तो देखें ये चारों विकल्प दे रखा है, सूरदास, विष्णु प्रभाकर, रामनरेश त्रिपाठी, निराला। तो भक्ति काल में सूरदास जी और गोस्वामी तुलसीदास जी आते हैं। सूरदास जी कृष्णाश्रयी के कवि थे, जबकि रामाश्रयी के कवि तुलसीदास जी थे। तो ये सूरदास भक्ति काल में आएंगे। पेपर काफ़ी इंपॉर्टेंट यह भी है। देखिए गौ संकट किसकी रचना है? गौ संकट किसकी रचना है? चारों विकल्प में ए सही होगा, प्रताप नारायण मिश्र जी की रचना है गौ संकट। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, फूल का पर्यायवाची। फूल का जो पर्यायवाची शब्द होगा इसमें देख लेंगे कुसुम। कुसुम को फूल कहते हैं हिंदी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगण मन अधिनायक, जनगण के मन के जो रचयिताकार थे वो रविंद्रनाथ टैगोर जी, विकल्प डी सही काटेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, किसी शब्द के आदि में जुड़ने वाला शब्द, देखें कोई भी शब्द होता है उसके आदि माने अंत में जब लगाकर कोई नया शब्द बनाया जाता है तो वह प्रत्यय कहलाता है, प्रत्यय। जैसे मिठाई, लिखाई, दवाई, इसमें ई ई प्रत्यय लग रहा है। इसी प्रकार जैसे सजावट है, लिखावट है, आवट लास्ट में जुड़ रहा है, आवट प्रत्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, ट्वेल्थ दिया है कि तत्पुरुष समास का पद प्रधान होता है। देखिए तत्पुरुष समास में क्या होता है कि उसका जो उत्तर पद होता है, अंतिम पद, लास्ट वाला पद, वही प्रधान माना जाता है। जैसे राजपुत्र, राजपुत्र माने राजा का पुत्र, यानी जो पुत्र है वही प्रधान है, बाद वाला पद प्रधान होता है। यानी इसमें जो विकल्प होगा दूसरा उत्तर पद देना चाहिए था, दूसरा सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, संधि के प्रकार होते हैं, तो संधि जो मुख्यतः तीन प्रकार की होती है, डी विकल्प सही है, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, और यह आगे अलग अलग कैटेगरी में बट जाती है। नेक्स्ट है, शब्द के अंत में जुड़ने वाला शब्द क्या कहा जाता है? तो अंत में अभी देखा ना, अंत में जो जुड़ता है वो प्रत्यय कहलाता है। कुछ बी विकल्प सही होगा इसमें। वीर रस का अस्थायी भाव, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, वीर रस का अस्थायी भाव देखें डी विकल्प सही होगा, उत्साह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन है, किस छंद के पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती है? तो दोहा छंद, दोहा छंद के पहले और तीसरे में तेरह तेरह, दूसरे चौथे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। ये सी विकल्प सही है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, जहां उपमेय में उपमान की संभावना हो वहां पर तो उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। इसमें जो विकल्प होगा बी सही होगा। नेक्स्ट है, बार बार वर्णों की आवृत्ति को कहते हैं, तो वर्णों की आवृत्ति जहाँ हो वहाँ पर कौन सा अलंकार होता है? अनुप्रास अलंकार कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, गमन, गमन का विलोम शब्द क्या होगा? गमन, गमन माने होता है जाना। देखिए जागरण, निर्गमन, आवरण, आगमन, आगमन माने आना, यही सही होगा डी वाला विकल्प। हिंदी में कारक, कारकों की टोटल संख्या कितनी होती है? एट, आठ, टोटल आठ कारक होते हैं। अब यहाँ से देखें खंड ब जो लिखित है एग्जाम में, इस तरह से कोई गद्य दे, दे रखा है, इसका संदर्भ सहित अर्थ लिखना है, व्याख्या करना है। यदि हम वैद्य होते तो कफ और पित्त के सहवर्ती बात की व्याख्या करते तथा भूगोलवेत्ता होते तो किसी देश के जल वात का वर्णन करते, किंतु दोनों विषय में एक बात कहने का भी प्रयोजन नहीं है। तो ये बात शब्द बार बार आ रहा है, प्रताप नारायण मिश्र जी का होगा और संदर्भ सहित अर्थ लिख लेंगे कि प्रस्तुत गद्यखंड हमारी पठित पाठ्य पुस्तक के बात नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता प्रताप नारायण मिश्र जी हैं। इस तरह से इसके अर्थ को बताना है। दूसरा क्वेश्चन देखिए यहाँ पर दिया है खंड ब का, नीचे दिए गए पद्यांश का संदर्भ सहित व्याख्या करना है। तो यहाँ पर जो दिया गया है, भगति भजन हरि नाव है दूजा दुख अपार, मनसा वाचा कर्मणा कबीर सुमिरण सार। तो यह आपके काव्य का है। इसके देख रहे हैं कबीरदास जी इसमें बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं कि भगति भजन हरि नाव है। कहते हैं कि भगवान का हरि माने भगवान का नाव माने नाम, भगवान का नाम लेना ही उसकी भक्ति है, उसके नाम को भजना ही भक्ति कहलाती है। दूजा दुख अपार, इसके अलावा और कोई साधन नहीं है। अन्य साधन अपनाएंगे तो उसमें दुख ही दुख, अपार दुख होगा। आगे बोल रहे हैं कि मनसा वाचा कर्मणा कबीर सुमिरण सार, कह रहे हैं कि आप भगवान का नाम, हरि का नाम लीजिए मन से, वचन से और कर्म से, क्योंकि भगवान के नाम का सुमिरण करना ही सार होता है, मुख्य तत्व होता है। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का साहित्यिक परिचय। साहित्यिक परिचय में जीवन परिचय नहीं दिया जाता, बल्कि उनके साहित्य से संबंधित चीज़ें, उन्होंने क्या लिखा और क्या रचना की और क्या किए। ठीक है, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी एक उपन्यासकार थे, आलोचककार थे, निबंधकार थे और अंग्रेजी, संस्कृत इत्यादि का वह विद्वान थे। और अशोक के फूल, कुटज जैसी इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। उनका जो उपन्यास है पुनर्नवा है। उसी तरह से अगला क्वेश्चन देखिए दिया है, कबीर दास जी का जीवन परिचय काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप देख लेंगे। तेरह सौ अंठानवे में उनका जन्म हुआ था कबीर दास जी का, पंद्रह सौ अट्ठारह में ए, उनकी मृत्यु हुई थी, एक सौ बीस वर्ष तक जिए थे। नीरू नीमा नामक दंपति जुलाहे ने उनका लालन पालन किया था। लहरतारा काशी में कबीर दास जी का जन्म हुआ था और मृत्यु इनका मगहर में हुआ था। ये साखी शब्द रमैनी इनके प्रमुख रचना है। हालांकि कहा जाता है कबीर दास जी लिखे पढ़े नहीं थे, निरक्षर थे, मसी कागज छुओ नहीं, कलम गही नहीं हाथ, फिर भी बहुत ही विद्वानों जैसी बातें उन्होंने की। पूजा पाखंड का विरोध किया, उन्होंने ईश्वर को ही माना कि ईश्वर घट घट में है। इस तरह से क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट दिया है कि निबंध यहाँ पर कोई लिखना है, जल पर निबंध। आजकल जल की कितनी ज्वलंत समस्या है आप जान सकते हैं। अगला है आपके क्वेश्चन पेपर से नए मेहमान एकांकी का सारांश लिखना है। श्रृंगार नेक्स्ट क्वेश्चन से बनता है, श्रृंगार रस का उदाहरण दे उदाहरण देकर के समझाना। तो श्रृंगार रस की परिभाषा आप याद कर लेंगे, विभाव अनुभाव संचारी के भाव के संयोग से रति नामक अस्थायी भाव, रति माने प्रेम, रति नामक अस्थायी भाव से श्रृंगार रस की निष्पत्ति होती है। कोई भी एग्जाम्पल आप दे सकते हैं जहाँ पर प्रेम प्रकट हो, जैसे वहाँ मीरा के पद में दिया गया है कि बसो मेरे नयनन में नंदलाल, मोर मुकुट मुकुरा कृत कुंडल अरुण तिलक दिए भाल, बसो मेरे नयनन में नंदलाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट, दोहा छंद का लक्षण परिभाषा देना है। तो दोहे में जानते हैं चार चरण होते हैं, पहले और तीसरे में तेरह तेरह, दूसरे और चौथे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। कोई भी एग्जाम्पल आप याद कर लेंगे दोहा का। अगला क्वेश्चन है यमक अथवा अनुप्रास अलंकार, इसको कंप्लीट कर लेंगे। यमक अलंकार में क्या होता है कि एक ही शब्द अलग अलग आते हैं लेकिन उनका अर्थ अलग अलग होता है, ठीक है। जैसे कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकार, या खाए बौरात नर या पाए बौराए। माने कि कनक शब्द सोना होता है, एक कनक का शब्द धतूरा होता है। यदि उस कनक को एक आदमी खा ले तो बौरा जाएगा और पा ले तो भी बौरा जाएगा, अर्थ अलग है। यहाँ यमक अलंकार हुआ। और जबकि अनुप्रास अलंकार वर्णों की आवृत्ति होती है, एक ही वर्ण अक्षर बार बार आता है, जैसे किलिन में, कुलन में, कच्छारन में, कुंजन में, कलिन कालीन किलकंत है। क्वेश्चन नंबर दस, यहाँ पर शुल्क माफी पर प्रधानाचार्य को पत्र लिखना है हिंदी में। क्वेश्चन नंबर अलेवंथ आपके संस्कृत परिचायिका से है, इसका अनुवाद करना है, संदर्भ सहित अर्थ लिखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, अक्रोधेन जयत क्रोधेन साधुनम, ये श्लोक है, इसका अर्थ आपको लिखना है हिंदी में, ठीक। नेक्स्ट है संधि किसे कहते हैं, कितने प्रकार का होता है, सभी क्वेश्चन को आप देख लेंगे। संधि माने जहाँ पर वर्णों का मेल हो, वर्णों के मेल से एक विकार या परिवर्तन हो, वहाँ संधि होती है। जैसे विद्या धनालय विद्यालय, संधियाँ मुख्यतः तीन प्रकार की होती हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। अगला क्वेश्चन है उपनेत्रम तथा प्रतिदिनम का समास विग्रह करना है। उपनेत्रम और प्रतिदिनम यह जो है दोनों में अव्ययी भाव समास होगा, क्योंकि इसमें जो उपनेत्रम माने नेत्र के समीप, दिनम दिनम प्रति, बाद वाला जो शब्द है यह अव्यय है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिया है, कोई तीन पर्यायवाची शब्द लिखना है। इन सभी पर्यायवाची को देख ले, काफी इंपॉर्टेंट है, चंद्रमा, कमल, गणेश, वस्त्र। और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, ये देखें संस्कृत में अनुवाद करना है, जिसमें आपको धातु, लकार और पुरुष, वचन, रूप, विभक्ति सब ज्ञात होगा, तभी आप इसको अनुवाद कर पाएंगे। उसका अभ्यास कर लें, प्रैक्टिस कर लें। यहाँ पर दिया है देखिए, बालक घर जाता है, एक वचन है, एक बालक है, बालकः गृहम गच्छति, एक वचन। राम किताब पढ़ता है, रामः पुस्तकम पठति। अध्यापक गांव जाते हैं, बहुवचन दिया है, जाते हैं। शिक्षकाः ग्रामाः गच्छन्ति, बहुत से शिक्षक है। वह पत्र लिखती है, ठीक है, सह पत्रम लिखति। सुमन भोजन पकाती है, सुमनः आहारः पचन्ति। पेड़ से पत्ते गिरते हैं, वृक्षात, पंचमी विभक्ति है, वृक्षात पत्राणि पतन्ति। So thank you student.